मध्य प्रदेश के पूर्व मुख मंत्री और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष कमलनात के निर्देश पर आज बढ़ते प्रटोल और डीजल के दम और महगाई के विरोध में इंदोर के कॉंग्रेस सड़क पर उत्री। कॉंग्रेस नेताओं ने मधुमिलन चौराहे से लेकर रीगल तीहारे तक पैदल मार्च निकाला। इस दोरान बड़ी संख्या में कॉंग्रेस के आला नेता मौझूद रहे। प्रदर्शन के दोरान पूर्व मंत्री सज्जन सिंग वर्मा, पूर्व मंत्री जीतु पटवा विधायक संजस्टुकला और महिला कॉंग्रेस अध्यक्ष अर्चना जैसवाल सहेत तमाम कॉंग्रेस नेताओं ने गाड़ियों को हां से खीचा, तो वहीं बाइक को ठेले पर रखकर चौराहे तक लेकर आए। कॉंग्रेस का आरोप है कि बेताहाशा महगाई ने आम जनत की कमर तोड़कर रख दी है, आज प्रेटोल डीजल के दाम सो रुपे से जादा हो चुके हैं तो वही रसोई गैस सेलेंडर के दाम एक हजार रुपे तक पहुँच चुका है। जाई बड़ी हो गया और हम यह कर देंगे बाबाराम देओ अजारे गुफा से निकल निकल का अगया ते अब वह अटानी अंबानी टाटा बिल्ला को यह देश नरेंद मोदी ने बेज दिया यह महिंगाई जो बढ़ रही है इनी सरमायधारों की देने हैं कुछ कमा रहे ह जाने दस गुना बढ़ गी लोगों का व्यापार्ट सप्पे अडानी अंबानी की संपत्ति दस गुना बढ़ गी यह तो और रिकार्ड आया है विश्व पड़की यह हालत है तो हम भी जनता को जगाने निकले हैं कि देख लो किस तरह लूटा जा रहा है तुम्हें सबस्टाइब कर दो